नमस्कार आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरह से हाथ की उंगलियों पर ही माला है बाहर की किसी माला की जरूरत नहीं है हमें तो पहली एक वीडियो में मैं आपको बता चुका हूँ कि किस तरह से हाथ की पाँच उंगलियां पाँच तत्वों की प्रतीग है यह है फाइर एलिमेंट इसे चोथा 1,2,3,4 अर्थ एलिमेंट पिरसी तत्व इसे चोथा 1,2,3,4 एर एलिमेंट वायू तत्व इसे चोथा 1,2,3,4 वाटर एलिमेंट जल तत्व और इसे चोथा 1,2,3,4 स्पेस एलिमेंट और इनी पाँच उंगलियों के कॉम्बिनेशन से अलग-अलग मुद्राएं बनती है तो पूरा मुद्रा शास्त्र इन पाँच उंगलियों के तत्वों पर आधारित है और जब हम एस्ट्रो पामिस्ट्री पढ़ते हैं तो इनी उंगलियों के पूरवों पर बारा राशियों का विधान किया जाता है हथेली पर 27 नक्षत्रों का, अलग-अलग दिशाओं का, भावों का तो हर एक चीज हमारी हथेली पर हमारे हाथ में है इसको हम पारा राशियों से, बारा भावों से, 27 नक्षत्रों से, ग्रहों से जोड सकते हैं तो आज हम बताने जा रहे हैं आपको किस तरह से उंगलियों के परवों पर ही माला है तो पहले में एक शलोक लेता हूँ ये शलोक है तो पहले इसका सरलार्थ कर लेते हैं, उसके बाद मैं डिटेल में आपको बताता हूँ तो उसमें क्या गाए? अंगलियों के अग्र भाग पर, आगे वाले भाग पर जो जप किया जाता है जो जप मेरू के उलंगन से किया जाता है तो इस तरह हाथ को ऐसे मिला लीजे सभी उंगलियों को, तो बीचवाली, जप मिद्यमा, निख के करते हैं, जो सबसे लंबी है, इसका बीचवाला पर, मद्यम पर, इसका उलंगन करने पर जब किया जाता है और पर्वों की संदियों पर जो जब किया जाता है पर्व की ये पहला पर्व है ये दूसरा पर्व है ये तीसरा पर्व है तो पहले और दूसरे का संदी कौन सी ये दोनों जहां मिलते हैं और इसी तरह दूसरे और तीसरे की संदी का है ये जहां ये दोनों मिल रहे हैं तो ये तीनों प्रकार के जब निश्फल होते हैं मतलब अंगलियों के अगरभाग पर जब किया जाता है जो मेरू को काउंट ना करें मेरू का उलंगन करने पर और परवों की संदियों पर जब किया जाता है वो तीनों प्रकार का जब निश्फल है तो इसको पहले समझी अच्छे से तो ऐसे समझे पामिस्ट्री में चार उंगलिया है एक उठा है तो चार उंगली में ये पहली दूसरी तीसरी चोती ये गुरू की उंगली ये तरजनी इसको शनी की उंगली या मद्धमा कहते है इसको अनामिका या सूरे की उंगली और ये बुद्ध की उंगली है लिटल फिंगर पंजाबी में चीची उंगली कह ज़ते हैं इसको तो हर एक उंगली के तीन पोरवें एक दो तीन एक दो तीन इस तरह से तो अब मैं आपको बताता हूँ किस तरह से हाथ पर counting की जाती है तो यहां से शुरू करना है सूरे की उंगली से शुरू करना है सूरे की उंगली के मध्य पर्व से शुरू करना है पहले मैं इस हाथ से counting करके बताएता हूँ फिर दूसरे हाथ की जरूरत नहीं है वैसे तो यहां से काउंटिंग करेंगे ओम नमा शिवाए एक ओम नमा शिवाए दो ओम नमा शिवाए तीन ओम नमा शिवाए चार ओम नमा शिवाए पांच ओम नमा शिवाए छे ओम नमा शिवाए साथ तर यहां से तेरा तो यह 12 एक काउंटिंग हो गई तो इधर वाले हाथ पे आप रख लोगे तो यह हो गया वन वन मीन 12 आपकी मन के फिरे जा चुके 12 मंत पूरे हो गई तो यह मेरू है यह मेरू और आप देखेंगे अब जब हम यहां से शुरू करें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा कहीं भी आपने उगली उठाई नहीं है किसी को भी स्किप नहीं किया किसी भी पर को स्किप नहीं किया बिल्कुल इस तरह से हम चले हैं आप देखें ये क्या बन जाता है? ओम ये ओम की अक्रिती बन गई तो आप देखें यहां से शुरू किया हमने ठीक है? आप इस तरह से चलेंगे तो ये ओम की अक्रिती बन जाती है और फिर इधर तो इसको स्किप नहीं करना तो अब दुबारा से मैं बतायता हूँ अंगुलियों के अगर भाग पर जपोगे तो हो सकता काउंटिंग गड़ बढ़ा जाए इसी तरह इसको अगर स्किप करेंगे मेरू को शनी की अंगली का मध्य पर्व तो भी काउंटिंग गड़ बढ़ाने के चांसीद है पूरे बारा नहीं होगे और जो पर्वों की संदियों पर अगर करेंगे ये जॉइंट्स पर अगर करेंगे तो भी काउंटिंग गड़ बनाए के चांसीद है पूरे तो इसका ये मतलब है तो इस परकार का जब फिर निश्पल होता है तो यहां बारा होगे तो इस पर एक लिख लो फिर एक और आपने पूरा साइकल किया पूरा तो इधर दो कर लो तो इस तरह से बारा नहीं 108 इधर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 जैसे पूरे हुए तो आपके 108 होगे आपको पता ना महीने भी हम यहां से काउंट करते थे बच्पन में, जन्वरी, फर्वरी, मार्च, अप्रेज, जो उपर हड़ी है, उबरी हुई, वो 31 का महीना, और जिन इंचे है, तो उसके 30 के महीने, किवल फर्वरी का याद रखना पड़ता है, तो हाथ में सब कुछ है, तो बहारी हैं बाकी सभी मालाएं, आप तुलसी की मा सारी मालाएं हैं, वो सभी उन पर पसीना लग सकता है, गंदगी आ सकती है, उनको रोजमर्णा में धोना बड़ा मुश्किल है, लेकिन हाथ पर जो माला है, आपको जो बाने बताई, हाथ में सभी देवता विराजमान है, कहते हैं ना करागरेवस्ते लक्ष्मी, कर्म अध इसी से खाना भी खाते हैं, इससे बढ़िया पातर नहीं है, भगवान ने इससे अच्छा कोई इंस्टूमेंट नी बनाया, आदमी आज तक हाथ जैसे इंस्टूमेंट नी बना पाया, कितनी मशीने आदमी ने बना ली हैं, तो माला जो है उसमें जनरली 108 मन के रखे जाते हैं, हमारे यहां देखे, 27 नक्षत्र हैं, वैदिक जोतिश में 27 नक्षत्र हैं, और हर नक्षत्र के 4-4 चरण है, तो 27 गुणा 4, 108, इसलिए 108 संख्या क्या हुई, 27 नक्षत्रों के 108 चरण, तो हर चरण के लिए एक मन का, इस तरह से भी कह सकते हैं, और 1 और 8 जुड़के क् आप से लें, तो 9, 1 प्लस 0 प्लस 89, 9 कह है, अल्टिमेट सिंगल डिजिट नमबर है, तो 108 मन के इस वज़े से भी माला बनाते हैं, एक तांत्रिक विदियों के लिए एक गरंत मिलता है, तंत्र की किरिया कलापों के बारे में है, यह शारदा तिलक, तो इसमें कहा गया, शत पूर्ति के लिए जपनी है, तो 27 मन को की माला हो, धन दौलत के लिए माला जपना चाहते हैं, तो 30 मन को की माला हो, अलग-अलग इच्छाओं की पूर्ति के लिए जपनी है, जिस तरह विवाह है, एजुकेशन में सफलता, बच्चे की प्रापती, नौकरी चाहिए, बिज को कि संख्या है तो मन के मैंने बताई दिया शुब पदार्थ के होते हैं लेकिन हाथ से ज्यादा शुब कुछ नहीं है तो हाथ में माला जपिये बहुत बढ़िया परिनाम आते हैं इससे धन्यवाद आप सभी सुष्थ रहें